पांसर जी आज आपने जो है तार्टी जन्ता पाईटी से इस्तीफा दे दिया क्या वजह रही क्या टिकट कटने से नाराज थे या और क्या वजह विकास किया है विकास करेंगे विकास किया है विकास करेंगे अंशुल थे अंशुल ही रहेंगे चौकिदार न कहेंगे मेरा इस्तीफा जो है मेरे ख्याल से अगर विकास ही मानक था तो 24,000 करोड रुपया लगाने की आखरी पायदान से 14 पायदान तक लाने की सजा हो सकती है सदन में मेरी उपस्तिती 94% छेत्र में मेरी उपस्तिती 95% तो दोश कहां पर था आज भारती जनता पार्टी का कोई जिम्मेदार पदाधिकारी मिलने को त्यार नहीं है अपना स्पष्टी घर्न देने को त्यार नहीं है और मेरा दोश ये था कि मैंने अपने समाज के लिए सर उठाया साहब ये सर कट तो सकता है जुत नहीं सकता है अच्छा आपने जो स्टीफा दिया है वो बिजेपी कारले के चौकिदार को दिया है इसके पीचे क्या वजे क्या कोई आपको जिम्मेदार ऐसा नहीं मिला उसको अपना स्टीफा दे सकते हैं अच्छके जब से जिम्मेदार चौकीदार है तो मुझे लगा कि जो नामी चौकिदार हैं उसको असनी चौकीदार को क्यू talvez गयोना दिया जाए और उसको एक दिनका सहीओग ही हम देदें धन कुभेर चौकिदारों को स्तीफा देने का कोई मायने नहीं है मुझे लगता है कि असली चौकीदार को ही देना, जिम्मेदार चौकीदार को ही स्तीफा देना, एक जिम्मेदार पाठी की कारेकरता का मतलब आप कह सकते हैं, दाइत होना चाहिए, वो मैंने किया, अब अगला कदम क्या होगा किस पारटी में जा रहे हैं अभी तक कोई निर क्या आप सियासी भविष्य क्या होगा, क्या कुछ को सोच पे चल रहे होंगे, क्या है आगे? जब निर्णा ही नहीं है तो उसके बारे हम भविष्य की बात कहा से कह सकते हैं करते हैं हुआी कर गुआ है कर सकत्सक्र अंग